Hello friends, welcome to gold and silver analysis. दोस्तों हम लोग पहले सिल्वर का एनालिसिस कर लेते हैं, उसके बाद गोल्ड का एनालिसिस करते हैं। और दोस्तों आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे व्हाट्सएप चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप लोग लिंक क्लिक करके व्हाट्सएप ज्वाइन कीजिएगा। मार्केट आवर्स पे गोल्ड और सिल्वर के रिगार्डिंग अपडेट्स व्हाट्सएप पे मिलता रहेगा। दोस्तों अभी हम लोग फंडामेंटल एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों जैसे कि सिल्वर के वीकली एनालिसिस के वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था, इस वीक को यूरोजोन का पीएमआई डेटा आने वाला है और पीएमआई डेटा जो है सिल्वर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो उसी हिसाब से दोस्तों यूरोजोन का पीएमआई डेटा आया है और ये 50 के नीचे है। और दोस्तों जब भी पीएमआई डेटा 50 के नीचे आता है तब जो है ये माना जाता है कि इकोनॉमी कॉन्ट्रैक्ट कर रहा है या रिसेशन हो सकता है। दोस्तों यूरोजोन का जो करंट पीएमआई डेटा है ये प्रीवियस पीएमआई डेटा से अच्छा आया है, लेकिन दोस्तों क्योंकि पीएमआई डेटा 50 से नीचे है इसके लिए जो है यह सिल्वर के लिए स्लाइटली निगेटिव न्यूज़ है। और दोस्तों ओपेक कंट्रीज़ का जो मीटिंग था 26 नवंबर को, उसको पोस्टपोन करके थर्टीएथ नवंबर किया गया है। और दोस्तों थर्टीएथ नवंबर को प्रोडक्शन कट को लेकर जो डिसीजन आने वाला है ये गोल्ड और सिल्वर को डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करने वाला है। तो उसी हिसाब से दोस्तों थर्टीएथ नवंबर का जो मीटिंग है ये गोल्ड और सिल्वर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। और दोस्तों अभी चाइना में एक नया disease शुरू हुआ है। दोस्तों ये जो disease है अगर बढ़ता रहता है तब जो है फिर से फैक्ट्रीज बंद हो सकते हैं और लार्ज स्केल पे मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज स्टॉप हो सकता है। तो उसी हिसाब से दोस्तों चाइना में जो disease शुरू हुआ है उसको क्लोजली मॉनिटर करना होगा। और दोस्तों ये जो चाइना का अपडेट है ये गोल्ड और सिल्वर को डायरेक्टली इन्फ्लुएंस करने वाला है। और उसी हिसाब से दोस्तों गोल्ड और सिल्वर में रेंज बाउंड वॉलेटिलिटी दिख सकता है। दोस्तों अभी हम लोग सिल्वर का टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं। दोस्तों डेली चार्ट में हम लोग देख सकते हैं सिल्वर 72,000 और 74,000 के रेंज में लास्ट वन वीक से ट्रेड कर रहा है। और दोस्तों वीकली एनालिसिस के वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था 72,300 से 72,600 का जो रेंज है ये सिल्वर के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और 73,500 से 74,000 का जो रेंज है ये सिल्वर के लिए स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो उसी हिसाब से दोस्तों अगर आप लोगों ने 72,300 से 72,600 के रेंज में बाय किया है और 73,500 तक टारगेट किया है तब जो है आप लोगों को 900 से 1200 पॉइंट्स का प्रॉफिट हुआ। दोस्तों अगर आप लोगों ने फिर से 73,500 और 74,000 के रेंज में सेल किया है और 72,800 के लेवल तक टारगेट किया है तब जो है आप लोगों को 800 पॉइंट के आसपास प्रॉफिट मिला। हिसाब से दोस्तों अगर आप लोगों ने सिल्वर का वीकली एनालिसिस का वीडियो देखा है तब जो है आप लोग बाय और सेल दोनों साइड से प्रॉफिट निकाल सकते हैं। अभी हम लोग वन आवर के चार्ट पे टेक्निकल एनालिसिस कर लेते हैं।
दोस्तों वन आवर के चार्ट पे हम लोग देख सकते हैं 72,300 से 72,600 का जो रेंज है ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। 72,600 के ऊपर 72,700 भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन गया है। 72,700 के ऊपर 72,800 भी स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन गया है। इस हिसाब से दोस्तों आज के ट्रेडिंग सेशन में अगर सिल्वर 72,700 से 72,800 के रेंज में मिलता है तब जो है हम लोग बाय कर सकते हैं। फर्स्ट टारगेट होने वाला है 73,000, हम लोग का सेकेंड टारगेट होने वाला है 73,200, हम लोग का थर्ड टारगेट होने वाला है 73,400। और दोस्तों अगर सिल्वर 73,400 के ऊपर जाता है तब जो है आप लोग स्टॉप लॉस ट्रेल कर सकते हैं और हायर लेवल के लिए टारगेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग 72,700 और 72,800 के रेंज में बाय करते हैं तब, तब जो है डाउन साइड में 300 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और अपसाइड 73,400 तक टारगेट कर सकते हैं। दोस्तों इसमें risk to reward ratio one is to two से भी ज़्यादा रहने वाला है। तो अगर आप लोग इंट्राडे बेसिस पे सेल करना चाहते हैं तब जो है 73,200 के पास सेल कर सकते हैं और डाउन साइड 72,800 तक टारगेट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोग सेल ट्रेड लेना चाहते हैं तब जो है 73,200 से 73,400 के रेंज में सेल कर सकते हैं और डाउन साइड 72,800 के लिए टारगेट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप लोग 73,200 और 73,400 के रेंज में सेल करते हैं तब जो है अब जो है आप लोग अपसाइड 300 पॉइंट्स का स्टॉप लॉस लगा के डाउन साइड 600 पॉइंट्स के लिए टारगेट कर सकते हैं। तो यह रहा आज के ट्रेडिंग सेशन के लिए सिल्वर माइक्रो का इंट्राडे एनालिसिस। दोस्तों आप लोग सिल्वर माइक्रो के एनालिसिस से सिल्वर मिनी और सिल्वर मेगा में ट्रेड प्लान बना सकते हैं। अभी हम लोग MCX GOLD का एनालिसिस कर लेते हैं। डेली चार्ट पे देख सकते हैं गोल्ड 60,400 और 61,400 के रेंज में ट्रेड कर रहा है। दोस्तों 61,200 और 61,400 के रेंज में गोल्ड को रेजिस्टेंस मिल रहा है। दोस्तों 60,400 के ऊपर 60,800 गोल्ड के लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बन गया है। 61,400 के ऊपर 61,600 से 62,000 का जो रेंज है ये भी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो उसी हिसाब से दोस्तों गोल्ड इसी रेंज के अंदर ट्रेड करने वाला है। अभी हम लोग वन आवर के चार्ट पे इंट्राडे एनालिसिस कर लेते हैं। तो अगर आप लोग इंट्राडे बेसिस पे सेल करना चाहते हैं तब जो है 61,200 से 61,250 के रेंज में सेल कर सकते हैं और डाउन साइड 61,000 से 61,100 के रेंज तक टारगेट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोग 61,200 से 61,250 के रेंज में सेल करते हैं तब जो है आप लोग लोग 50 पैसे का स्टॉप लॉस लगा के डाउन साइड 300 पॉइंट्स के लिए टारगेट कर सकते हैं।
और दोस्तों आप लोग जो है one is to six risk reward ratio के हिसाब से प्लानिंग कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोग इंट्राडे बेसिस पे बाय करना चाहते हैं तब जो है sixty one thousand one hundred से sixty one thousand one fifty के रेंज में बाय कर सकते हैं और अपसाइड sixty one thousand two hundred से sixty one thousand two fifty के लिए टारगेट कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप लोग sixty one thousand one hundred से sixty one thousand one fifty के रेंज में बाय करते हैं तब जो है डाउन साइड फिफ्टी पैसे का स्टॉप लॉस लगा के अपसाइड फिफ्टी पॉइंट से हंड्रेड पॉइंट्स के लिए टारगेट कर सकते हैं। तो यह रहा गोल्ड मिनी का कंप्लीट एनालिसिस। दोस्तों आप लोग गोल्ड मिनी के एनालिसिस से गोल्ड मेगा में भी ट्रेड प्लान बना सकते हैं। आशा करता हूं आज का एनालिसिस आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अगर पहली बार इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। Thanks for watching the video.